Hi everyone, I am Lata Kapoor, founder of व्यंजन बनाना सीखें हिंदी में। आज आपका सभी का welcome करती हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छी रेसिपी जो आज हम बनाएंगे सीपी मसालों के साथ में। सीपी मसाले बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छे मसाले हैं। यहाँ पर ये सारे मसाले की मेरे पास रेंज रखी हुई है, जो कि ऐसे मसाले हैं जो घर के बने हुए होते हैं ना, जिसमें माँ के हाथों का स्वाद होता है, वो मसाले हैं। यहाँ पे काफ़ी सारी इसमें मिल जाएंगे, ये ऑनलाइन भी आपको अवेलेबल है। यहाँ पे हल्दी पाउडर, धनिया powder, red chilli powder, salt, जीरा, बहुत सारे इनके अलग से भी मसाले हैं जो मुझे बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। रायता मसाला जो बहुत ही टेस्टी लगता है, जो हमारे रायते का टेस्ट बढ़ा देता है। दाल तड़का मसाला बहुत टेस्टी, जो डिफरेंट सिंपल दाल को भी बहुत अच्छा सा बना देगा। रोटी मसाला जो मेरा बहुत ही फेवरेट है, बहुत ही अच्छा लगा जिसको मैंने यूज़ करा है, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। मिस्सी रोटी का जो स्वाद आता है ना वो इससे आता है, बहुत ही अच्छा। जो मिस्सी रोटी में हम काफ़ी सारे इंग्रीडियंट्स तरीके से डालते हैं तो उससे उसको मिलाकर एक बनाया गया है, बहुत ही अच्छा। इसके अरोमा बहुत अच्छी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। हींग है, काफ़ी सारे इसके मसाले हैं, सांभर मसाला है, किचन किंग मसाला है, जो किसी भी आप सूखी ड्राई सब्जी में या फिर आप किसी ग्रेवी वाली सब्जी में डाल सकते हैं। ये ऑनलाइन अवेलेबल है आपको, सीपी मसाले कहीं पर भी ऑनलाइन आपको मिल जाएंगे, नहीं तो आप इनकी Website से भी ले सकते हैं, C P spices dot in, C double C double E P double E spices dot in, यहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो आज इन्हीं मसालों से लेते हुए हम एक रेसिपी बनाएंगे, हेल्दी रेसिपी बच्चों के लिए बनाएंगे। हम लोग बनाएंगे वेजिटेबल KurkuriTikki बनाने वाले हैं, जिसके लिए हम देखते हैं हमें क्या क्या चाहिए। यहाँ पर हमने देखी काफ़ी सारी चॉपिंग करके रखी हुई है वेजिटेबल्स।
इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे पैन चढ़ा दिया है। पैन में हम डालेंगे वन टेबल स्पून जितना ऑयल। ऑयल हमें ज़्यादा नहीं चाहिए, यहाँ पे हमने वन टेबल स्पून जितना ही ऑयल लेना है और इसे गर्म कर लेंगे। यहाँ पे मैं सारे यूज़ कर रही हूँ सीपी के सारे मसाले जो मेरे मसाला बॉक्स में हमेशा रहते हैं, मुझे बहुत ही अच्छे लगते हैं। इसका अरोमा बहुत ही अच्छा है, मुझे इसकी स्मेल ही इतनी अच्छी लगती है, बिल्कुल हाथ माँ के हाथ जैसे मसाले जो घर के कुटे हुए मसाले होते हैं ना, वो इसकी इसका अरोमा वैसा है। तो यहाँ पे मैं ऑयल को गर्म होने दूँगी। और यहाँ पे मैंने कुछ वेजेस कट करके रखी जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने कैबेज लिया जिसको वन फोर्थ कप जितना बारीक कट कर लिया है। एक मैंने कैरेट लिया है उसे कट कर लिया है। एक ओनियन है मीडियम साइज़ का उसको चॉप कर लिया है। कुछ बीन्स लिए हैं, कुछ मैंने यहाँ पे फ्रोज़न मटर लिए हैं और यहाँ पे मैंने कैप्सिकम जिसको बारीक चॉप कर लिया। सारी वेजेस को मैंने बारीक चॉप करके रखा है।
वेजेस को ज़्यादा बारीकी से चॉप करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से बनते हैं। और यहाँ पे मेरे पास मीडियम साइज़ के मेरे पास में फाइव टू सिक्स पोटैटो हैं जिसको मैंने पील करके ठंडा कर लिया। यहाँ पर मैं आपको एक किचन टिप देना चाहूँगी। आप जब भी कोई टिक, टिक्की या कुछ भी इस तरीके से स्नैक्स बनाते हैं पोटैटो के, तो उसको पहले से आप पील कर बॉयल करके पील करके थोड़ा ठंडा कर लीजिएगा, इससे बहुत अच्छे से बनते हैं हमारे स्नैक्स। ये देखिए हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। आज मैं इसमें डालूंगी अपनी सीपी की हींग। इसका एरोमा बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छा। यहाँ पे मैं टू पिंच ऑफ हींग डाल दूँगी। हींग डालने के बाद यहाँ पे डालूँगी मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून जितना जीरा डाला है। ये भी हमारा सीपी का ही जीरा है, बहुत अच्छा है। इसको हल्का सा चटका लेंगे हम लोग। जीरा हमारा चटक चुका है। अब उसमें हम ऐड करेंगे ऑनियन, और ऑनियन को हम लोग सौटे कर लेंगे। हमने इसको पूरा पकाना नहीं है, हल्का सा कुछ सेकंड के लिए हम इसको सौटे कर लेंगे। इस तरीके से स्टर करते हुए इसको ट्रांसपेरेंटली करना है, हल्का सा करना है, हमें ज़्यादा नहीं। इसका थोड़ा सा सभी वेजेस का थोड़ा सा क्रंच रहना चाहिए, तभी अच्छा लगता है हमें। तो इसको हल्का सा हम सौटे कर लेंगे। ऑनियन हमारे ऑनियन जो है वो सौटे हो चुके हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम अपनी बारीक कट की हुई वेजिटेबल, जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ कैरेट, कैबेज। आप इसमें से कोई भी अगर वेजिटेबल स्किप करना चाहे स्किप कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही हेल्दी हम लोग बना रहे हैं तो इसीलिए हमने सारी वेजिटेबल ऐसी ली हैं। यहाँ पर हम लेंगे थोड़ी सी बीन्स, जिसको हमने कट करके रखा हुआ था, और यहाँ पे फ्रोज़न मटर। हम इसमें अभी यहाँ पर मैंने अभी तक देखा होगा आपने कि मैंने यहाँ पर अपनी कैप कैप्सिकम है इसको ऐड नहीं करा है। कैप्सिकम थोड़ी सी क्रंची अच्छी लगती है मुझे तो, तो इसको हल्का सा हम स्टर कर लेंगे। देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छी Kurkuri Tikki बनती है और वेजेस से भरपूर है तो हेल्दी भी है। यहाँ पे हम डालेंगे अपने सीपी के मसाले, जिसमें मैं डाल रही हूँ सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। यहाँ पे डाला है red chilli powder one and half teaspoon जितना, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा कर सकते हैं। धनिया पाउडर वन टीस्पून जितना, वन टीस्पून जितना गरम मसाला। बस इतने ही मसाले डालूंगा और बहुत ही अच्छी टेस्टी सी हमारी ये टिक्की बनती है। और इसको हम थोड़ा स्टर कर लेंगे हल्का सा। मैं इसमें बिल्कुल थोड़ा सा इसमें मतलब लगा लीजिए वन टेबल स्पून जितना मैं इसमें पानी डालूंगी, ताकि अच्छे से मेरी ये थोड़ी सी जल्दी से सॉफ्ट हो जाए सारी वेजेस। अच्छे से पानी डालने के बाद मिक्स कर लूँगी। और अब इसके अंदर डाल देंगे हम अपनी कैप्सिकम कट की हुई जो रखी थी। कैप्सिकम को मैं थोड़ा सा क्रंची रखना चाहती थी तो इसको भी मिक्स कर लेंगे हम लोग।
और इसको लिड लगा के थोड़ा सा कवर कर देंगे, थोड़ी सी इसको सॉफ्ट कर लेंगे कुछ सेकंड के लिए। ये देखिए कितने अच्छे से हमारी एक मिनट के अंदर ही हमारी अच्छे से ये सॉफ्ट हो गई है, काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। अब इसको फ्लेम को कर दूंगी मैं बंद और थोड़ा सा मैशर की हेल्प से ना इसको थोड़ा सा हम लोग इस तरीके से दबा लेंगे। थोड़ी सी मैशी, मैश की हुई होगी ना जैसे, तो इससे हमारी टिक्की बनानी आसान हो जाती है। तो इस तरीके से हम कर लेंगे और फिर से मैं फ्लेम को थोड़ा सा ऑन करके इसको अच्छे से एक बार फिर से स्टर कर दूंगी। और इसके अंदर जो हमने पानी डाला है वो बिल्कुल अच्छे से सूख जाना चाहिए, तभी हमारी जो टिक्की है वो अच्छी से बन पाएगी। तो यहाँ पर अच्छे से इसको हम एक बारी फिर से कर लेंगे, पूरा अच्छे से इसका पानी जो है इसके अंदर जितना भी एक्सेस पानी है उसको हम सुखा लेंगे। देखिए सारा जो पानी है इसके अंदर से अच्छे से सूख चुका है, ड्राई हो चुकी है पूरी वेजिटेबल्स जो है हमारी। अब मैं फ्लेम को फिर से अगेन से बंद कर दूंगी और इसको हम साइड में ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम अपने अगेन से एक कढ़ाई रख देंगे और इसमें हम लोग कढ़ाई हम लोग टिक्की बना रहे हैं तो भैया मैं तो बनाऊंगी फ्राई करी हुई टिक्की का मज़ा फ्राई करा हुआ आता है। तो यहाँ पर हम इसको ऑयल चढ़ा देंगे, इसमें ऑयल रख देंगे गर्म होने के लिए। आप चाहे एयर फ्राई में बना सकते हैं, शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन टिक्की का मज़ा ना मुझे फ्राई में आता है और कुरकुरी टिक्की तो वैसे भी फ्राई होकर ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पे ऑयल को मैं अच्छे से गर्म होने रख दूँगी। आगे हम यहाँ पे बढ़ते हैं, जब तक ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम एक यहाँ पे बाउल ले लेंगे और बाउल में हम अपने जो पोटैटो जो हमने पील करके रखे हुए थे उसको ग्रेट कर लेंगे। आप इसे ग्रेट कीजिएगा, मैश मत कीजिएगा हाथों की हेल्प से, वो अच्छे से नहीं होते, कई बार उसके अंदर कुछ भी इस तरीके से टुकड़ा रह जाए तो मज़ेदार नहीं होता है। तो इसीलिए मैं कहूँगी ग्रेट कीजिएगा। मैं सारे पोटैटो को इस तरीके से ग्रेट कर लूँगी। ये देखिए ग्रेट हो चुकी है, इसे भी हम साइड में रख देंगे। अब हम अगेन से एक बाउल ले लेंगे और इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून जितना मैदा। हम एक स्लरी बना रहे हैं, यहाँ पे टू टेबल स्पून जितना मैंने मैदा ले लिया है और टू टेबल स्पून जितना ही मैं इसमें ऐड करूँगी कॉर्नफ्लावर। ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ा सा टेस्ट आ जाएगा। इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और पानी एक साथ नहीं ऐड करना आपने, थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करना है और एक इसकी स्लरी बनानी है हमने, ठीक है, लम्स फ्री स्लरी बनानी है। तो थोड़ा सा इसमें पहले पानी ऐड करके इसको मैं थोड़ा सा थिक सा बैटर बना के फिर इसकी कंसिस्टेंसी रखूँगी पोरिंग। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा ये मिक्स हो गया है, बिल्कुल लम्स फ्री कर देना है इसको। ये भी हमारी स्लरी जो बन के रेडी हो चुकी है, यहाँ पे देखिए, इसे भी साइड में रख देंगे हम लोग। अगेन एक हम प्लेट ले लेंगे और उस पर डालेंगे हम अपने कॉर्नफ्लेक्स। ये प्लेन वाले कॉर्नफ्लेक्स हैं जो कि हम लोग दूध में डाल के सब लेते हैं ना, वही वाले हैं। इसको हल्का सा हाथों की हेल्प से क्रश कर लेंगे। इसको ग्राइंड मत कीजिएगा, नहीं तो पाउडर बन जाएगा। हाथों की हेल्प से इस तरीके से आप इसको क्रश कर लीजिए, बहुत ईजिली हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं दो कप जितने हैं मैं इसको लूँगी। मैं अभी एक साथ नहीं कर रही हूँ, जितनी मुझे रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से हम लोग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप जितने अभी लिए हैं, अब मुझे ज़रूरत लगेगी तो मैं फिर से कर लूँगी। काफ़ी अच्छे से हम इसको क्रश कर लेंगे। और यहाँ मेरे पोटैटो भी देखिए ग्रेट हो चुके हैं, वेजिटेबल्स जो है वो मेरी ठंडी हो चुकी है। पोटैटो के अंदर हम अपनी सारी वेजिटेबल्स को ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अब मैं इसको हाथों की हेल्प से इसको मिक्स करूँगी। अच्छे से इसके अंदर सारी सब्जी को हम पोटैटो के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मुझे थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर सा लग रहा है, देखिए मैं इसमें ऐड करूँगी वन टेबल स्पून जितना कॉर्नफ्लावर। अगर आपके थोड़ा सा लगे मॉइस्चर सा है कुछ तो इस तरीके से आप कॉर्नफ्लावर ऐड कर लीजिएगा, उससे हमारी इसकी टिक्की की जो बाइंडिंग होती है बहुत अच्छी हो जाती है और कुरकुरी भी हो जाती है। तो इसमें अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स करा है और देखिए मैं इस तरीके से इसको बाइंड करके देख रही हूँ, अच्छे से ये ड्राई सी भी हो गई है। तो इसकी मेरी टिक्की अच्छे से ईजिली बाद में अच्छे से बन जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छे से मेरे सब कुछ मिक्स हो गया है। मैं हैंड वॉश कर लूँगी क्लीन करके, उसके बाद में हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे। तो यहाँ पर मेरा देखिए सब कुछ रेडी हो चुका है, स्लरी मेरी बन के रेडी है, आलू का मिक्सचर मेरा रेडी है, कॉर्नफ्लेक्स रेडी है। तो स्टार्ट करते हैं हम अब टिक्की बनाना। टिक्की बनाने के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा पोर्शन ले लूँगी, जिस साइज़ की भी आप टिक्की बनाना चाहते हैं, छोटी बड़ी जैसी बनाना चाहते हैं उतना आप इसको पोर्शन को उतनी क्वांटिटी में ले लीजिए। और अच्छे से इसका एक अच्छे से हम इस तरीके से दोनों हाथों की हेल्प से इसका बॉल बनाते हुए आप कोई भी शेप देना चाहें वो भी कर सकते हैं, टिक्की की नहीं तो आप कटलेट की किसी की भी शेप देना चाहें वैसे बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं इसको थोड़ा सा फ्लैट करते हुए अच्छे से मैं टिक्की की शेप दे दूँगी। सारी इसी तरह बना के मैं रख लूँगी। ये देखिए सारी टिक्कियाँ मेरी यहाँ पे बन के रेडी हो चुकी है। टिक्कियाँ बन गई हैं, कॉर्नफ्लेक्स हमारे रेडी है और स्लरी हमारी रेडी है। तो चलिए अब आगे का प्रोसेस पे चलते हैं हम लोग। कितनी अच्छे से इसकी टिक्की की थोड़ी सी शेप मैं ठीक कर लूँगी। एक बार इस तरीके से हाथों से शेप इसकी थोड़ी सी ठीक कर लीजिएगा। स्लरी को एक बार मैं इस तरीके से घुमा लूँगी, कोई लम्स ना हो गया नीचे बैठ जाता है कॉर्नफ्लावर, तो इस तरीके से। और यहाँ पे मेरे कॉर्नफ्लेक्स भी रेडी हैं। एक टिक्की लेंगे, इस तरीके से हम डिप करेंगे और उसके ऊपर हम कॉर्नफ्लावर का जो बैटर है, ये जो हमारा स्लरी है, ये अच्छे से कोट कर लेंगे। और इसको एक फोक की हेल्प से इस तरीके से उठाएंगे। एक्सेस जितना भी हमारी स्लरी होगी वो नीचे निकल जाएगी। इस तरीके से टैप कर लेंगे थोड़ा सा और अपना जो हमारे कॉर्नफ्लेक्स को हमने इस तरीके से क्रश करके रखे हैं वो इसके ऊपर अच्छे से हम लोग कोट कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से कोट हो गई, कितनी अच्छे से इस पर देखिए कलर आ गया है, कितनी अच्छी सी लग रही है। यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लेक्स का इस्तेमाल करा है, आप चाहे तो रोस्टेड ओट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से सारी जो टिक्कियाँ हैं मैं अपनी रेडी कर लूँगी। देखिए ये देखिए हमारी टिक्कियाँ पूरी अच्छे से रेडी हो चुकी हैं, बहुत ही टेस्ट लग रही है। इसको आप फ्रोज़न करके भी रख सकते हैं। आप इसको जिपलॉक बैग में इसको डाल दीजिए या फिर एयर टाइट कंटेनर में इसको आप फ्रीज़र में रख दीजिए। वन वीक तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। और कोई भी आपके घर में किटी पार्टी हो या कोई बर्थडे पार्टी हो, पहले से प्रिपेयर करके रख सकते हैं। टिक्कियाँ भी रेडी हो चुकी हैं, ऑयल भी हमारा जो है वो गर्म हो चुका है। देखिए ऑयल बिल्कुल तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम, ना लो ना कम गर्म होना चाहिए ना ज़्यादा, इसका मीडियम होना चाहिए थोड़ा सा। क्योंकि देखिए मैंने ज़रा सा कॉर्नफ्लेक्स डाल के देखा, ऊपर से इसमें बबल्स बन रहे हैं, तो इसका मतलब ये ठीक है। अगर आपका तेज़ गर्म होगा तो टिक्की एकदम डालते ही ना बिल्कुल लाल हो जाएगी, तो वो अंदर से कच्ची रह जाएगी, तो इसीलिए। और अगर आप कम होगा तो आपका ये ऑयल पी जाएगी, तो इसकी मीडियम इसके रहता है कि मीडियम ऑयल हीट होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मेरा नॉर्मल हीट है, जो नॉर्मल, इसमें हम लोग देखिए एक एक करके अपनी जो टिक्की है ये डालेंगे और इसके ऊपर ऑयल डालते रहेंगे, इससे बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाता है। और जैसे ही आप डालें ना उसी टाइम आप इसको पलटे नहीं, कुछ सेकंड के बाद में इस तरीके से आप पलटें इसको, अलट पलट करके आप इसे अच्छे से कुरकुरी होने तक, आप अच्छे से ब्राउन कलर आने तक इसको तल लें। आप फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे और मैं एक एक करके टिक्की सारी इस तरीके से तल लूँगी अपनी, और इस पर भी ऑयल डाल दूँगी। जितना भी आपकी कढ़ाई का साइज़ हो, जितनी भी आपकी एक टाइम पे टिक्की आती हो उतनी आप डाल सकते हैं। देखिए कितने अच्छा सा इसमें कलर आ गया, इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे अपनी सारी टिक्कियाँ हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। जो हमारी बची हुई टिक्कियाँ हैं इसे भी हम तल लेंगे और इस पर भी हम ऑयल डालते हुए इसको पका लेंगे अच्छे से। ये देखिए हमारी टिक्कियाँ बनके कितनी गर्मा गर्म बन के रेडी हो रही हैं। और इसे आप टी टाइम पे चाय के साथ में आप करिए या इसकी चाट बनाइए, बहुत टेस्टी लगती है। ये देखिए हमारी टिक्की कितनी अच्छे से कुरकुरी हुई है। मैं आपको ध्यान से एक बार देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना देखने में। बाकी की टिक्कियों को भी इस तरीके से हम लोग तल लेंगे। ये देखिए हमारी टिक्कियाँ पूरी रेडी हो चुकी हैं। यहाँ पे हम कुछ प्लेटिंग की तैयारी कर ली है हमने। और यहाँ पर मैं इसको सर्व करी धनिया पुदीने की चटनी के साथ, रेड केचप के साथ में। आप चाहें तो इसके साथ में इमली की खट्टी मीठी चटनी या किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसकी चाट बना सकते हैं दही डालकर, इसकी बहुत कुरकुरी चाट बन सकती है। आप इसको ब्रेड के अंदर डाल के भी ले सकते हैं, आप इसको टिक्की के उस पर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी सर्विंग के लिए तैयार है। अब मैं इस पर डालूंगी बहुत ही टेस्टी, ये जो मुझे रायता मसाला मिला है ना, सीपी का रायता मसाला, बहुत टेस्टी है। ये रायते के अलावा मैं किसी भी स्नैक्स पे किसी पे भी डालती हूँ सैलड में तो मुझे बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैं सीपी के रायता मसाले से इसको थोड़ा सा गार्निश कर लूँगी। देखिए कितना अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनी थी, सच में बहुत ही अच्छी लगी है ये। आई होप मैं आपको खिला पाती, बहुत टेस्टी बनी है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये रेसिपी को देखने के बाद बनानी पड़ेगी, तो उसको ज़रूर आप ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनती है ये कुरकुरी आलू की टिक्की, बहुत ही यम्मी। आई होप आपको अच्छी लगी होगी, बहुत ही अच्छी लगी ये सीपी मसालों के साथ में बनाई हुई मेरे को आलू की जो टिक्की है ना मेरी कुरकुरी, बहुत ही टेस्टी बनी है। और यहाँ पर भाई टी टाइम है तो हमने इसको चाय के साथ सर्व करा है, तो बहुत टेस्टी टेस्टी सी हमारी KurkuriTikki रेडी है, चाय रेडी है। सीपी मसालों का मैं बहुत बहुत थैंक्स करना चाहूँगी यहाँ पर कि बहुत ही अच्छे से प्रोडक्ट जो उन्होंने मुझे दिए हैं, बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट भी हैं, मतलब टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा है। कुछ ऐसे हैं जैसे कि मेरे को जो ज़्यादा पसंद आया मिस्सी रोटी का आ गया, रायते का, दाल तड़का, जो काफ़ी यूनिक से मुझे लगे मसाले। सीपी मसालों का मैं बहुत बहुत थैंक्स करना चाहूँगी कि जो इतने अच्छे अच्छे मसाले उन्होंने मुझे प्रोवाइड करवाए। आई होप आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो please please like comment share करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।